लेकर 37 इंच का यह बात आप खास द्यां रखिएगा और अगर वीडियो स्किप करोगे तो कुछ भी समझ नहीं आएगा इसलिए वीडियो पूरा देखना दे नियवाद ओनलाइन डेलरी ट्लास के इस नहीं वीडियो में आपका स्वाव गया थे तो आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं 42 कमर के सबसे एक फूल एलास्टिक पेइंट की कटिंग यहाँ यहाँ एकडियो एकट में आपको और बिस्पलेए वह दिख रहे हुगा हमें इसी मेजरमंट से कटिंग करना है इसका जो जो मेंजरमंट है वह और बता देखना हुग है यहाँ फूल इलास्टिक रहえगा अगर आप प्रोपर फिटिंग वाला पेंट पहिना चाहते हो तो उसके लिए आप हमारी दूसरी चैनल हर्षीता ब्यूटिक पर जाके विजिट करके उसकी लिंक में डिस्क्रिशन देदूँगा वहाँ पर जाके हम और डिदान रखे यहां रखेटsınız चलिए वीडियो को सुरूं जर्ण पर एन्जा सबसे सराउइ करेंगा यहां सब bullishुद सकतने हम तो देखिए इसमें जो हमारा आशन का नाप आएगा वो करीबन आएगा 15 से लेकर साड़े 15 इंच आप यहां पर 15 इंच भी ले सकते हैं और 15 इंच भी ले सकते हैं लेकिन हाँ एक बात मैं आपको और बता दू कि देखिए यहां पर अगर हमारा हाफ इलस्टिक और हाफ बिल्ट में हम नाप लेते तो यहां पर हम प्लस एक इंच करके नाप लेते थे तो यहां पर जो हम नाप लेते थे वह हमारा करीबन आता था साड़े बारा इंच और यहां पर एक इंच हम प्लस करके नाप लेते थे और यह हमारा लूज प्लाजो प्रेंट है लेकिन यहां पर हमारा पीछे का पर चार इंस उठके इकटेंगा था इसके लिए हमने इसको हलका सा निच्छे देना पड़ता है यह बात आपका खास नोटीस करके रखिए यह हमारा बहुत काम आता है और उसके बाद हम अभी इसकी लेंद देखने वाले है अगर आपकी कोई भी एक्स वाई जेड लेंद हो वो आप रख दीजिए और उसके बाद यहां पर निच्छे और एक मार्किंग कर दीजिए जो हमारा अगर समझो कि आपका 40 है तो 40 इंच पर एक मार्किंग कर दीजिए दूसरा मार्किंग आप 42 इ दाख से एक्ष्टर पट्टे करक्त अगर कपड़ा कम हो तो अगर आता है तो फिर ठीक है तो यहां पर हम यह लाईनों को मिला लेते हैं क pressing करने। को यह वाला हमारा मार्किंग हो जाने के बाद अभी हम यहां पर देखिए अभी इसका आज़िए तो यहां सब्सक्राइबर वीडियो देखे to उसका आसन करेंदर समझ नाज यह तो पाया था वो 32 इंच आया था और यह जो भी हमने नाप लिया था तो ओल्रेडित हलका सा लूजिंग देखे ही नाप लिया था तो हमारे यहाँ था ही था तो आगे पिछह का हमारे पल्ल है तो यहाँ पर हम इसको डू के साथ डिवाइट करेंगे थाड़ाइड करेंगे करेंकर देंगे चाइब नंपिएंगे तो यहमार आता 14 इंच तो यहां पर हम इस तरीके से 14 इंच पर एक मार्किंग कर देंगे यह वाला हमारी स्वार्किंग हो जाने के बाद अब सबसे पहला हम इसकी मोरी देखेंगे त स्की यहां पर मोरी है वह 15 इंच तो यहां पर आदा होता है 2.500 इंच और सड़ी साथ करेंगे फिर एक फुटा लेंगे फुट्टे की मदद छे में यह वाली लाइन को यह पत्टी के मदद से इसको यहाँ पे इस तरीके से से शेफ देंगे हो Ар और यह वाली शेफ देने के बाद इसको हल्कसा स्ट्रेट ना रागते हो यह बका सा इस तरीके से ख्रो Experience में हम और एक शेफ देंगे कि यह से हम क्यों देते हैं तकि कपड़ कहना हम इस तरीके से मोड़ेंगे तो यह हमारा बरोबर बेटे इसके लिए इस तरफ उपर के तरफ हम सेफ देंगे तो यह तो हमारा हो गया अभी बरोबर अभी हम इसे मैं आपको को थोड़ा सा समझा दू कि इसको कटिंग किस तरीके से करना पहले वो बता देता हूं फिर इसका कमर का मार्किंग आपको बताता हूं तो देखिए यहां पे इस तरीके से कि सबसे पहले हम इसको यहां से और फिर यहां से इसको इसके साथ ही कटिंग करना है और यहां आ जाने के बाद यह तो हमारा मेन मार्किंग है लेकिन यहां पर नहीं कटिंग करना बलकि यहां तक जाने देना है और उसके बाद इसको यहां पर इस तरीके से cutting कर देना है और यह वाला marking हमारा मे इस तके बाद हम इसको यहां से cutting कर देंगे और उसके बाद देखिए जब भूँ हम इस तरीके से extra एक पर यहां आ जाने के बाद हल्का साम कम करते जाएंगे यहां पर हम एक दाप के लिए ही शिलाई रखेंगे इस तरीके से हमें शिलाई रखनी है आपके कोई भी अब जब भी शिलाई लगाऊगे तो यहां पर थोड़ा सा ज्यादा और यहां आ जाने के बाद हमें कम करते जाना है यह बाद आप खाज दियान रखें तो अभी हम देख लेते हैं इसकी कमर तो इसकी जो हमारी कमर है वो है 42 इंच तो देखें जब हमारी सलवार होती है तो उसमें हम बेल्ट में 8 इंच का लूजिंग देते हैं तो यह हमारी होती है 50 इंच तो एक बात में बता दो कि अगर सलवार वाला वीडियो देखना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में देदूंगे या फिर आप हमारा दूसरी चनल ह पर जाके विजिट करके देख सकते हैं तो अभी हम इसको यहां से इस तरीके से ना पेंगे तो यह हमारा करीबन हो रहा है वह रहा है तो यह हमारा दो पल्ला है आगे का दो पिछे का दो यानि चार पल्ला है तो उसको हम चार बार करेंगे तो यह हमारा करीबन हो जाएगा 40 52 इंच यहां पर यह हमारा है 50 इंच यहां पर 52 इंच अगर चाहिए तो यह हमारा सही है अभी देखिए यहां पर जो हमारा elastic आएगा वो करीबन आएगा 36 से लेकर 37 इंच का यह बात आप खास द्यान रखिएगा और elastic खिंचने के बाद यह हमारा इस तरीके से बेट जाएगा इसमें हम 36 इंच का ही elastic देंगे यहां पर 50 है और यहां पर 52 इंच अगर कुछ फार्क नहीं पड़ेगा अगर आप देखना चाहते हैं तो यहां इसको इस तरीके से देने के बाद इसको इसके साथ मिला दीजिए और यहां से वापस से कम करते जाएगे तो यह हमारा ओल्रेडी हो जाएगा और फिर हम इसके चिला कर देंगे यह मैं आपको समझाने के लिए वीडियो बना यह हुआ है अब आप समझोगे कि यहां पर आस